नमस्कार किसान भाइयों, farming tech and review channel में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे BAYER कंपनी के नेटिवो फंगिसाइड के बारे में। साथ ही बात करेंगे प्राइस, डोज, स्प्रे, फ़सलें यह कैसे कार्य करता है और कौन कौन से फंगस को नियंत्रण में करता है। A to Z बात करेंगे इस वीडियो में। जो किसान भाई चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले खेती किसानी से जुड़ी सही जानकारी देखने के लिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। BAYER कंपनी नेटिवो फंगिसाइड के नाम से इस प्रोडक्ट की मार्केटिंग करती है या मार्केट में बेचती है। नेटिवो के टेक्निकल फार्मूले की बात करें तो इसमें टेबुकोनाजोल 50 प्रतिशत प्लस ट्राइफ्लॉक्सी स्ट्रोबिन 25 प्रतिशत डब्ल्यू जी फार्म में आता है, जो दिखने में पाउडर जैसा या पाउडर ही होता है, जो पानी में आसानी से घुल जाता है। अब बात करते हैं नेटिवो क्या है और यह कैसे कार्य करता है। नेटिवो एक सिस्टमेटिक फंगिसाइड है जो दो ग्रुप के दो अवयवों को मिश्रित करके तैयार किया गया है। पहला टेबुकोनाजोल जो ट्राइजोल ग्रुप का है और दूसरा ट्राइफ्लॉक्सी स्ट्रोबिन जो स्ट्रोबेलियंस ग्रुप का है, जो नेटिवो फंगिसाइड को बहुत कारगर और पॉपुलर फंगिसाइड बनाता है। अब बात करते हैं सिस्टमेटिक फंगिसाइड क्या है और यह कैसे कार्य करता है। सिस्टमेटिक का मतलब प्रणालीगत होता है। प्रणालीगत फंगिसाइड वो होते हैं जो पानी में बहुत जल्दी आसानी से घुल जाते हैं, जो प्लांट में स्प्रे करने के तुरंत बाद पौधों द्वारा अवशोषित होते हैं, जो पौधे की पत्तियों, शाखाओं, तनों से लेकर जड़ों तक पहुंच जाते हैं, यानी पूरे पौधे पर फैल जाते हैं और अपने लक्ष्य को टारगेट करते हैं और पौधे पर लगने वाले फंगस या पहले से सक्रिय फंगस को आसानी से कंट्रोल में कर लेते हैं। अब बात करते हैं कौन कौन से फंगस को नेटिव कंट्रोल में कर सकता है। तो यह sheath blight, neck blast, leaf blast, खस्ता फफूंदी, पीला रतुआ, पीली फफूंदी आदि सभी प्रकार के फंगस को नियंत्रण में कर सकता है। अब बात करते हैं किन किन फसलों पर नेटिवो का स्प्रे कर सकते हैं। तो इसका टमाटर, मिर्च, बैंगन, गोभी, धान, गेहूँ, आम, अंगूर आदि सभी प्रकार की फसलों, सब्जियों और फलों पर स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, नेटिवो को मैंने टमाटर पर यूज़ किया था तो मुझे इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिला और टमाटर पर लगने वाले सभी प्रकार के फंगस और फल सड़न जैसे प्रोट, ब्राइट और रस्ट पर भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। साथ ही इसके प्राइस की बात करें तो 100 ग्राम 600 से 650 रुपये और 500 ग्राम 2800 से 2900 रुपये के लगभग है। इसकी प्राइस अलग अलग राज्यों में ज़्यादा कम भी हो सकती है। इसके डोज की बात करें तो सब्जियों और फलों पर 90 से 100 ग्राम एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं। यदि फंगस की समस्या ज़्यादा है तो 100 से 110 ग्राम भी यूज़ कर सकते हैं और फसलों पर 110 से 120 ग्राम एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं। यदि फसल छोटी अवस्था में है तो 100 ग्राम भी यूज़ कर सकते हैं। नेटिवो को अच्छे रिजल्ट के लिए 100 ग्राम से कम किसी भी प्रकार की फसलों पर यूज़ नहीं करें, रिजल्ट कम आ सकता है। पैकिंग साइज़ की बात करें तो 10 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम और एक किलो के पैक में मिल जाएगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।